नमस्कार मित्रों, आप सभी का Crack Exam Online के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम प्रीवियस ईयर पेपर करने वाले हैं, जो कि RSSMB के प्रीवियस ईयर पेपर है मित्रों। RSSMB के प्रीवियस ईयर पेपर हैं LDC, PTI, REET, CET, FCI, forest guard. Rajasthan के अन्य किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। ये वीडियो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट करके हमें बताइए। ये मित्रों आज का पेपर है जो कि हम सोल्व करने वाले हैं। इस पेपर को लेकर आने के कुछ विशेष कारण ये थे मित्रों, आप देखोगे कि हमारे शॉर्ट नोट वाले वीडियो जो हैं, शॉर्ट नोट वाले जो वीडियो हैं उससे कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। मात्र एक घंटे के वीडियो मेवाड़ का था, फिर हमने मारवाड़ कंप्लीट किया, फिर बीकानेर किया, तो आप देखोगे कि कैसे क्वेश्चन उससे डायरेक्ट पूछे जा रहे हैं, पुटअप हो रहे हैं। पहले आप क्वेश्चन देखिए या पहले पहले जाकर आप वीडियो देखिए शॉर्ट नोट वाला, फिर ये पेपर अटैम्प्ट कीजिए, आपको पता चलेगा। हमने अभी तक इतने ज़्यादा टॉपिक भी नहीं किए हैं, फिर भी हमारे जो जितने टॉपिक किए हैं उनमें से देखो आप कितने परसेंट क्लियर हो रहे हैं। तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो पहले वो देखिए। मैं आपसे ये कहना चाहूँगा 90% पेपर हमारा उन शॉर्ट नोट से कवर हो जाएगा। नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट अगर आप वो शॉर्ट नोट याद कर लेते हो, वो देखिए आप, 90% पेपर हमारा क्लियर हो रहा है मित्रों। विभीषण का मंदिर अवस्थित है, विभीषण का मंदिर कहाँ अवस्थित है मित्रों? इसके लिए राइट आंसर रहेगा ए ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा, कैथून कोटा के अंदर विभीषण का मंदिर है। ये ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर राइट रहेगा। चलते हैं मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है मित्रों, राजस्थान में नगर परिषदों की कुल संख्या पूछी गई है 1 जनवरी 2022 को। उसके हिसाब से पूछा गया 1 जनवरी 2022 को नगर परिषदों की कुल संख्या कितनी थी मित्रों? इसके लिए राइट आंसर रहने वाला था बी ऑप्शन चौंतीस, चौंतीस है मित्रों उस तक, तब तक तो ये राइट हो गया। उसके बाद महान सीमा भ्रंश राजस्थान के किस भाग में अवस्थित है? महान सीमा भ्रंश राजस्थान के किस भाग में अवस्थित है? तो मित्रों दक्षिण पूर्वी, दक्षिण पूर्वी भाग के अंदर राजस्थान का महान सीमा भ्रंश अवस्थित है। ध्यान रखने वाली बात है, पॉइंट को नोट कर लीजिए आप, आपके भी पेपर में पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्पत्ति स्थान के हिसाब से सुमेलित नहीं है? नदी उत्पत्ति स्थान दे रखा है, सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। सोम बिचमेड़ा की पहाड़ियों से निकलती है, बिल्कुल सही बात है। जाखम छोटी सादड़ी से निकलती है, ये बात भी ठीक है। और रूपारेल नदी उदयनाथ पहाड़ियों से निकलती है, ये बात भी ठीक है। अब बात आती है बाणगंगा की। तो मित्रों जो बाणगंगा है वो तो बैराठ, बैराठ जयपुर से निकलती है, बैराठ जयपुर से निकलती है बाणगंगा। और सेवर की पहाड़ियों से अब कौन सी नदी निकलती है फिर? तो सेवर की पहाड़ियों से निकलती है मित्रों साबी नदी, साबी नदी सेवर की पहाड़ियों से निकलती है और ये है कहाँ पर? जयपुर के अंदर है। साबी नदी निकलती है जयपुर में है। साबी नदी कहाँ से निकलती है? सेवर की पहाड़ियों से निकलती है और ये स्थान भी कहाँ है? जयपुर के अंदर है। बैराठ जयपुर से बाणगंगा निकलती है। तो कंप्लीट पॉइंट हमने मैंने आपको बता दिया। चलते हैं हमारे आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
राजस्थान में निम्न में से आपसे पूछा गया कौन सा पन्ना खनन क्षेत्र नहीं है। पन्ना खनन क्षेत्र के बारे में पूछा गया और कौन सा नहीं है आपको यहाँ पर बताना है। टिक्की है मित्रों, गोगुंदा है, काला गुमान भी है, लेकिन कौन सा नहीं होगा फिर? डी ऑप्शन नहीं होगा, सरवर पन्ना खनन क्षेत्र नहीं है। कौन कौन से? टिक्की, गोगुंदा, काला गुमान है, लेकिन सरवर नहीं है मित्रों, ध्यान रखने वाली बात है ये। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। राजस्थान के प्रथम स्वतंत्र स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता आंदोलन में अंग्रेजों ने फांसी पर लटका दिया, आंदोलन में अंग्रेजों ने उनको फांसी लटा दी, लटका दिया, तो वो कौन थे? अमरचंद बाठिया। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा, अमरचंद बाठिया, जिनको स्वप्रथम स्वतंत्रता सॉरी मित्रों, स्वप्रथम स्वतंत्रता सेनानी थे जिनको फांसी लटका दिया गया। आप ध्यान रखेंगे, ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। जैत्र सिंह था मित्रों। अब जैत्र सिंह था, ये क्वेश्चन हमने पढ़ रखा है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है पहले शॉर्ट नोट वाला वीडियो देखिए, फिर आपको पता चलेगा। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ काफ़ी क्वेश्चन इसमें से आएंगे जो कि हमारे वीडियो से कवर हो रहे हैं। जैत्र सिंह, तो जैत्र सिंह कहाँ का? मेवाड़ का शासक था। और मैंने जैत्र सिंह के बारे में आपको बताया था कि बारह सौ सत्ताईस में भूताला का युद्ध भी लड़ता है, भूताला का युद्ध भी लड़ता है, मैंने आपको पॉइंट्स में बताया था। और भूताला का युद्ध इधर तो जैत्र सिंह हो गया, और इधर कौन होता है? इल्तुतमिश होता है। इल्तुतमिश के खिलाफ लड़ता है। और बताया था आपको भारतीय सेना नागदा लूट लेती है, उस कारण से चित्तौड़ राजधानी बनाता है। ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। तो मैंने आपको बताया था, पहले आप जाके वीडियो देखिए, फिर आप कंफर्म कीजिए कितना कवर हो रहा है उससे। चलते हैं हम आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। संत, संत बखना जी, संत दास जी, संत रजब जी किस संप्रदाय से संबंधित थे? बखना जी, संत दास जी और संत रजब जी किस पंथ से संबंधित थे या संप्रदाय से संबंधित थे मित्रों? दादू पंथ से, दादू पंथ से संबंधित थे। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है। राजस्थान का पश्चिमी क्षेत्रीय रेलवे परीक्षण स्कूल कहाँ स्थित है मित्रों? ये उदयपुर के अंदर स्थित है। ध्यान रखना, पश्चिमी क्षेत्र आए कहीं जोधपुर सेलेक्ट मत कराना, आप उदयपुर के अंदर है। पश्चिमी क्षेत्रीय रेलवे परीक्षण स्कूल, परीक्षण स्कूल पूछा गया है, ये कहाँ पर है? उदयपुर के अंदर आएगा मित्रों। उदयपुर यहाँ पर राइट आंसर रहने वाला है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इंदिरा गांधी नहर का उद्गम किस बांध से होता है? इंदिरा गांधी नहर का उद्गम हरिके बांध से होता है। हरिके बांध से इंदिरा गांधी नदी, सॉरी मित्रों, नहर का उद्गम होता है। इंदिरा गांधी नहर का उद्गम हरिके बांध से। नेक्स्ट है, शिक्षा संत के रूप में प्रसिद्ध स्वामी केशवानंद का जन्म कहाँ हुआ था? स्वामी केशवानंद का जन्म कहाँ हुआ था मित्रों? मंगलूणा गांव। मंगलूणा गांव में स्वामी केशवानंद जी का जन्म होता है, आप ध्यान रखेंगे। महाराणा कुंभा रचित ग्रंथ संगीत राज कितने रत्न कोशों में विभाजित, विभाजित है या विभक्त है मित्रों? इसके लिए राइट आंसर रहेगा पाँच नंबर। फिर मैं कहूँगा आप हमारे शॉर्ट नोट वाला वीडियो ज़रूर देखिए एक बार, फिर आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए, आपको पता चलेगा। इसी प्रकार शॉर्ट नोट के द्वारा हम राजस्थान की हिस्ट्री कंप्लीट करने वाले हैं। हिस्ट्री कंप्लीट होगी, अगर आपका अच्छा रिव्यू रहा उस पर, अच्छा आपका रिस्पॉन्स रहता है, लाइक शेयर कीजिए, फिर हम कल्चर भी लेकर आएंगे।
कला संस्कृति पर भी हम शॉर्ट नोट लेके आएंगे, कला व संस्कृति के भी शॉर्ट, शॉर्ट नोट लेके आएंगे। अगर आपका history पर अच्छा रिस्पॉन्स रहता है तो ये हम चीज़ें लेकर आएंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। संगीत राज के पांच भाग हो गए। पांच भाग कौन-कौन से हैं मैं आपको बता देता हूँ। पाठ्य रत्न कोश, वाद्य रत्न कोश हो गया, नृत्य रत्न कोश हो जाएगा, पाठ्य, वाद्य, नृत्य, और कौन सा होगा? गीत रत्न कोश, एक हो जाएगा रस रत्न कोश, रस रत्न कोश हो जाएगा मित्रों। ये हो गए पॉइंट, ध्यान रखने वाली बात है। संगीत राज के पांच भाग है, मैंने आपको बता दिए पांचों भाग कौन कौन से हैं। पहला हो गया पाठ्य, वाद्य, नृत्य, गीत और रस रत्न कोश। एक पॉइंट और आपको मैं बताना चाहता हूँ यहाँ पर, जो यहाँ पे सात भाग दे रखे हैं ना मित्रों, ये सात भाग कौन से के हैं? कामराज रतिसार के। कामराज रतिसार, कामराज रतिसार के सात भाग है मित्रों, और ये पुस्तक भी कुंभा की है। कामराज रतिसार सात भागों में है, कुंभा की पुस्तक है, ध्यान रखने वाली बात थी, मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट पूछा गया लोद्रवा प्रसिद्ध है, किसके लिए लोद्रवा प्रसिद्ध है? लोद्रवा प्रसिद्ध है जैन मंदिरों के लिए। ये ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट रहेगा, जैन मंदिरों के लिए लो-, लोद्रवा प्रसिद्ध है। केंद्रीय भेड़ और ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो मित्रों इस क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपको ये कहना चाहूँगा, पहले ऑप्शंस को आपको ध्यान से देखना चाहिए। पहला ऑप्शन टोंक आ रहा है, टोंक मत टिक कर देना। अविका नगर ऑप्शन दे रखा है तो हम टिक क्या करेंगे? अविका नगर। ये अविका नगर टोंक के अंदर आता है, अविका नगर ऑप्शन में नहीं होता ना तो आप टोंक सेलेक्ट करो, सही होगा। लेकिन अविका नगर दे रखा है तो टोंक की जगह आप अविका नगर को सिलेक्ट करोगे, अविका नगर टोंक के अंदर है, ये बात सही है। और ये जो आपको आंसर बताए जा रहे हैं ऑफिशियल आंसर की के आधार पर बताए जा रहे हैं, ऑफिशियल आंसर की के आधार पर आपको बताए जा रहे हैं मित्रों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यूनेस्को ने राजस्थान के कितने किलों को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है? विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है, कितने किलों को किया है मित्रों? छः किलों को शामिल किया है, छः किलो को शामिल किया है। आप इनको इस ट्रिक के माध्यम से याद रखना चाहे तो रख सकते हो। आम, गाजर, चीकू। आप कहोगे ये क्या ट्रिक हुई? आम, गाजर, चीकू, तो इसमें क्या है? आमेर हो जाएगा इससे, गागरोन, जैसलमेर, रणथंभौर, चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़। इस तरह से आप इनको ध्यान रख सकते हो मित्रों। नेक्स्ट चलते हैं। अल्लाह जिलाबाई की पहचान किस क्षेत्र में रही है? मांड गायन शैली में। अल्लाह जिलाबाई मांड गायन शैली। अल्लाह जिलाबाई कहाँ से संबंधित हो गई? मांड गायन शैली से संबंधित हो जाती हैं। चलते हैं नेक्स्ट। शाहजहां द्वारा शाह शुजा के विरुद्ध भेजी गई मुगल सेना का निम्नलिखित में से किस शासक ने नेतृत्व किया था? किस शासक को भेजा, किस शासक का नेतृत्व रहा? सवाई जय सिंह। राइट आंसर क्या रहेगा मित्रों यहाँ पर? सॉरी मित्रों, सवाई जयसिंह के जगह नहीं, मिर्जा राजा जयसिंह आएगा।
आप इसको टिक कर लीजिए। सवाई जयसिंह नहीं होगा, मिर्जा राजा जयसिंह को भेजता है। शाहजहां किसे भेजता है? मिर्जा राजा जयसिंह को भेजता है। ये पॉइंट आप जरूर ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, सारंगपुर का युद्ध कब हुआ? सारंगपुर का युद्ध होता है चौदह सौ सैंतीस ईस्वी के अंदर। फिर मैं आपसे कहूँगा शॉर्ट नोट वाले वीडियो से देख लो, आप मेवाड़ वाले से भी देख सकते हो आप कितने क्वेश्चन कवर हो रहे हैं, तो एक बार जरूर देखें। और अगर आपका अच्छा रिस्पॉन्स रहा तो हम कला संस्कृति पर भी शॉर्ट नोट लेकर आएंगे। चौदह सौ सैंतीस में होता है ये, चौदह सौ सैंतीस में होता है सारंगपुर का युद्ध होता है। किन किन के मध्य होता है आप बता सकते हो? चलो मैं बताता हूँ आपको। कुंभा, कुंभा वर्सेस कौन होता है मित्रों? महमूद खिलजी, महमूद खिलजी होएगा। महमूद खिलजी के खिलाफ करते हैं। और इस युद्ध में, सारंगपुर युद्ध में विजय होने के बाद कुंभा कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाते हैं। कीर्ति स्तंभ का निर्माण कब करवाते हैं? इस युद्ध में विजय होने के बाद। ये पॉइंट भी आप ध्यान रखेंगे। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन सा संरक्षित क्षेत्र जिला सही सुमेलित नहीं है आपको बताना है मित्रों। इसमें सुंधा माता जालोर सिरोही ऑप्शन आएगा, सही है। सुंधा माता जालोर में आता है सिरोही, तो ये टिक कर दें, सही है। गोगिलाव नागौर में है, रोटू नागौर में है, गुड्डा बिश्नोई जयपुर में दे रखा है मित्रों। ये है कहाँ पर? गुड्डा बिश्नोई आएगा जोधपुर। गुड्डा बिश्नोई कहाँ है? जोधपुर है, जयपुर दे रखा है। तो ये पॉइंट इस पर्सन के लिए जो उत्तर राइट होगा वो यही राइट हो जाएगा। अरावली की चोटियों का सही क्रम आपको यहाँ पर बताना है। अरावली की सही चोटियों का क्रम कौन सा रहेगा, और वो भी आपको डिसेंडिंग मतलब कि घटते क्रम में पूछा गया है, पहले बड़ी फिर छोटी फिर छोटी, ऐसे इस प्रकार से। तो आप लोगों को सभी को पता होगा, गुरु से दिल लगा ज़रा, ये ट्रिक है, गुरु से दिल लगा ज़रा, दिल लगा ज़रा। तो इसमें क्या गुरु शिखर हो गया, शेर हो गया, दिलवाड़ा हो गया, और ज़रा से जरगा हो गई। ये ध्यान रखोगे तो गुरु शिखर आ गई, शेर, जरगा, तो बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन के लिए आपका बी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है आपसे, दामनाभूषण स्त्रियां शरीर के किस भाग में पहनती है? किस भाग में पहनती है मित्रों? इसके लिए राइट आंसर रहेगा आपका उंगली के अंदर पहनती है। डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? उंगली के अंदर पहनती है। मेवाड़ पुकार नामक इक्कीस सूत्रीय मांग पत्र किसने तैयार किया था? मोतीलाल तेजावत ने। मोतीलाल तेजावत ने तैयार किया था मित्रों। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर रहेगा डी, मोतीलाल तेजावत ने तैयार किया था इक्कीस सूत्रीय मांग पत्र। इक्कीस सूत्रीय मांग पत्र किसके द्वारा तैयार किया गया? मेवाड़ पुकार जिसको कहा जाता है, मोतीलाल तेजावत जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, चांद, तैयब, राम सिंह भाटी, साहिबा एवं उसना चित्रकार निम्न में से किस चित्रकला से संबंधित है? किस चित्रकला से संबंधित आपको बताना है मित्रों। इसके लिए राइट आंसर रहेगा बी, अजमेर से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सी कृति रचना मणि मधुकर की नहीं है? पगफेरो है, रुधिर सपनों के तीर है, रस गंधर्व भी है, लेकिन जामारो नहीं है, जामारो नहीं है। इसके लिए डी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। चलते हैं हम आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
महाराणा प्रताप के किस सौतेले भाई को अकबर ने जहाजपुर की जागीर दी थी? अब पूछा गया सौतेले भाई को, अकबर के सौतेले भाई तो जगमाल सिंह थे मित्रों। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट रहेगा, जगमाल सिंह को अकबर ने जहाजपुर की जागीर दी थी मित्रों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। जो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि उनको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। निम्नलिखित में से कौन सा हस्तशिल्प स्थान सुमेलित नहीं है? दाबू प्रिंट आकोला गांव चित्तौड़ में है, अजरक प्रिंट बाड़मेर में है, उस्ता कला बीकानेर में है। तो गलत ऑप्शन कौन बच-, कौन सा बचा है हमारा? जटपटी नागौर में नहीं है, जटपटी ये गलत हो जाएगा। तीर्थ स्थल गलियाकोट किस नदी के किनारे स्थित है? गलियाकोट पूछा गया किस नदी के किनारे स्थित है, तो माही नदी के किनारे गलियाकोट स्थित है मित्रों। गलियाकोट पूछा गया, गलियाकोट कहाँ, कौन सी नदी के किनारे है? माही नदी के किनारे गलियाकोट है। निम्नलिखित में से आपको पूछा गया है कौन सी पुस्तक गुर्जर प्रतिहार वंश के मिहिर भोज द्वारा रचित नहीं है? मिहिर भोज द्वारा रचित आपसे पूछा गया नहीं है। सरस्वत श्रृंगार प्रकाश है, कृत्य कल्पतरु है, राज मिर्डाड भी है, धर्म संग्रह नहीं है। डी ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएगा, डी ऑप्शन इसमें मैच नहीं कर रहे हैं। अब नेक्स्ट पूछा गया माणिक्यलाल वर्मा किस प्रजामंडल के संस्थापक में एक थे? माणिक्यलाल वर्मा ने किस प्रजामंडल की स्थापना की थी? तो मित्रों मेवाड़। राइट आंसर क्या जाएगा? मेवाड़ यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। चलते हैं हम आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान रामसर साइट में शामिल किया गया है? शामिल किया गया है पूछा गया है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान रामसर साइट के अंदर शामिल किया गया है, आप इसको ध्यान रखेंगे। अब आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक ही आंदोलन की शुरुआत 1921 में होती है। मोतीलाल तेजावत ने कहाँ से शुरू किया आपसे पूछा गया है। मोतीलाल तेजावत जी के द्वारा शुरुआत की जाती है और कहाँ से शुरू किया? तो मित्रों मातृ कुंडिया से। मातृ कुंडिया से मोतीलाल तेजावत 1921 में मोत एक ही आंदोलन की शुरुआत करते हैं। ध्यान रखेंगे इस पॉइंट को। शुष्क सांगवान वन राजस्थान के किन जिलों में मिलते हैं आपको बताने हैं। तो मित्रों इसके लिए ए ऑप्शन ही राइट हो जाएगा, बांसवाड़ा उदयपुर में मिलते हैं। आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो शेयर कीजिए। अभी तक शॉर्ट नोट वाला वीडियो नहीं देखा तो पहले वो देखिए, फिर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए और हमें कमेंट करके बताएंगे आपको वीडियो कैसा लग रहा है। इसी प्रकार से हम प्रीवियस ईयर पेपर भी करते रहेंगे, साथ के साथ शॉर्ट नोट का वीडियो जो कंप्लीट है वो भी हम पूरा सिलेबस कंप्लीट करेंगे, बस आपका अच्छा रिस्पॉन्स होगा तब। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों हमारा, राजस्थान, राजस्थान में कुषाण शक्ति को संभवतः नष्ट करने में कौन सा जनपद सफल रहा था? कौन सा जनपद सफल रहा था मित्रों? योद्धेय। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा। योद्धेय जनपद जो है कुषाण शक्ति को संभवतः नष्ट करने में सफल रहा था। कुषाण शक्ति को नष्ट करने में संभवतः नष्ट कौन करने में सफल कौन रहा है? तो योद्धेय जनपद रहा है मित्रों। आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है, आपको वीडियो कैसा लगता है हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए।
अब आपसे पूछा गया है जसनाथी संप्रदाय की प्रमुख गद्दी कहाँ पर है? प्रमुख गद्दी कहाँ पर है जसनाथी संप्रदाय की? तो मित्रों कतरिया सर, कतरिया सर के अंदर जसनाथी संप्रदाय की प्रमुख गद्दी है। आपको वीडियो कैसा लगा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। जो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि उनको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद मित्रों।